कि आ सबस्क्राइब करने के बाद मैं अच्छे से इसको चोटा-चोटा कीशे से कड़ कर लिए हूं तो इसको मैं भी फ्राइब करूंगी दोस्तों आलू फ्राइब बनाऊंगे इसमें मैं धनिया है अच्छे से दूने के बाद कर ले chart कर लिए इसको भी मेर्चा है इसको भी मेरूं चालरी पर फोर्षराय करने झाय देखो दोस्तों कराही में रख चुकी हूँ तेल डाल तेल मतलब पढ़ गया है दोस्तों तो तेल आप अपने मतलब अपने हिसाब से लेना कम ज्यादा करके तो मुझे जतना चाहिए मैं उतना ले लिए दोस्तों तो गईस मेरा ओन है तो अभी मैं पहले इसमें डालूंगी एक चमच यह पच्फोरन है इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है अलू फ्राइब करने में इसे तो जरूर डाला चाहिए दोस्तों और मज़ा आता है खाने में और इसमें एक छोटा चमच हल्दी डाल रहे हैं हम गैस मेरा सीलो है अभी में आपको लिखाती हूँ देख दोस्तों अभी में अपना ये आलू राल रही हूँ देखो दोस्तों अभी में चला रहे हैं इसको अच्छे से चला लोंगी तो मैं आपको दिखाती हूँ कभी भी आलू प्राइ करना दोस्तों न तो सर्सो के तेल में भी करना है सर्सो के तेल बहुत लंग अच्छा लगता है खाय दिमन रहता है दोस्तों दोस्तों इसमें मैं अभी डाल रहे हूँ देखो दोस्तों इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ यह नमक मेरा स्वाद अनुसार है नमक पड़ गया अभी इसमें डालोंगी में हरा धनिया तो इसको में अच्छे से चलाऊंगी दोस्तों इसमें लाल मिर्ची पाउडर है खोड़ा से डाल रही हूँ एक घर का बनाया हुआ है इसमें काली मिर्च भी है और जीरा भी है दोस्तों तीनों मिक्स है इसको चला के मैं आपको लिखाते हैं देखो दोस्तों यह मेरा जीरा पाउडर है यह जीरा पाउडर डाल रही है तो कभी भी काली मिर्च जीरा पाउडर आप जरूर डालना फाली मिरिज तो मैं डाली उसमें था इसमें भी मिलाऊंगी मिलाने के बाली मैं आपको दिखाते हूं देखो दोस्तों मतलब आलू फ्राय मेरा बन के रेडी हो चुका है बहुत बढ़िये से बना हुआ है तो अभी मैं इसको सेफ करने के लिए दिखाती हूं गैस मैं बंद कर रही हूं अभी मैं इसको उतार रही हूं उसके बाद तो दोस्तों आलू फ्राय मेरा बन के रेडी हो चुका है बहुत अच्छे से बना है आपको पसंद आएगा तो आप बनाना दोस्तों तो मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना सेयर करना सस्क्राइब करना कमेड में बताना कि मेरा यालू फ्राय कैसे बना हुआ है कि अपक्रवाज करें प्रूप्स करें दोगरे भागी से अपक्राज बढ़े टार इनके जए जड़े लगारा है